हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम Subodh Gupta Subodh Gupta repairing centre में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज एक मैं नया बोर्ड इंस्टॉल बता रहा हूँ। इसका नंबर है SP36811.5। इस बोर्ड के अंदर मैं पहले इसका कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। ये जो कनेक्टर दिया हुआ है यहाँ पे एसी पावर का है, उसके जस्ट नीचे आईआर कनेक्टर और उसके नीचे ये वाईफाई डोंगल लिखा हुआ है। देन ईथरनेट, ये आर जे फोर्टी फाइव बोलते हैं इसको। इसमें एक H D M I one दिया हुआ है और ए वी के दो पोर्ट दिए हुए हैं। ए वी वन अपना ये यहाँ पे है, देन ट्यूनर, और ये ए वी टू का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। दो पेन ड्राइव के ऑप्शन दिए हुए हैं और हेडफोन का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे अपना जो ये L E D backlight connector यहाँ पे दिया हुआ है और स्पीकर का जो कनेक्टर है वो ये दिया हुआ है जस्ट पेन ड्राइव दो जो अपने कैपेसिटर है उसके बगल पे, ठीक है। अब मैं इसको और सबसे बड़ी चीज़ जो इसका बोर्ड है, बोर्ड नंबर आपको बता देता हूँ कि कौन सा है, ये SP36811.5। इसका जो इंटरनल रैम और रोम है वो चार जी बी और पाँच सौ बारह एम बी का है, ठीक है, जिसमें पाँच सौ बारह एम बी रैम है और रोम जो है वो चार जी बी है। चलिए मैं अब आपको इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें ये रिमोट ये वाला लगा लगेगा, जिसके अंदर ये जो रेड कलर का बटन है ये पावर ऑन ऑफ का है, उसके बगल पे म्यूट का है, और ये मेनू सोर्स, मेनू से कलर सेट करने के लिए, सोर्स से अपना इनपुट जो भी चेंज करना है, एच डी एम आई वन या ए वी पे जाना है। उसके बाद इसमें जो बटन दिया हुआ है ऊपर नीचे राइट लेफ्ट ओके, ये पांच बटन से अपन इसको मेन कमांडिंग कर सकते हैं। उसके बाद ये बैक करना है तो एग्जिट का बटन दिया हुआ है, वैल्यू माइनस प्लस करना है तो वैल्यू माइनस प्लस दिया हुआ है। अगर हमें होम पेज पे जाना है, होम बटन जब दबाएंगे तो वो ये होम जो है, ये होम दबाएंगे तो अपना होम पेज खुल जाएगा टीवी का। उसके नीचे जो बटन है वो माउस का बटन है। अब मैं आपको टीवी पे लेके चलता हूँ। ये हमारा, ये हमारा होम पेज खुल गया है। उसके बाद मैं सबसे पहले आपको नेट कनेक्ट करने के बारे में बताता हूँ। ये होम पेज हमारा स्टार्ट हो गया है। सबसे पहले मैं वाईफाई कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको। ये मैं आया सेटिंग पे, सेटिंग पे क्लिक किया, उसके बाद नेटवर्क में आया। नेटवर्क में क्लिक करने के बाद इसको मैंने यहाँ से ऑन किया और नीचे वायरलेस, अगर हमें वाईफाई कनेक्ट करना है तो वायरलेस, और अगर wire net R J forty five के थ्रू कनेक्ट करना है तो वायर नेट। ये मैं वायरलेस में आया, यहाँ पे डिवाइस का नाम लिख के आ गया फ़ोन का। ये मैंने क्लिक किया, यहाँ पे जो भी जिसका पासवर्ड है वो हम पासवर्ड उसमें सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ से हमने इसको कंफर्म किया तो यहाँ पे कनेक्टेड लिखा हुआ आ गया। फिर हम इसको होम पे जाते हैं। होम पे जाने के बाद सबसे पहले इसमें जितने भी एप्लीकेशन है उसके बारे में बता देता हूँ आपको। ये मैंने ऐप्स में क्लिक किया तो इसके अंदर browser, Miracast, setting, media centre, pen drive, file browser, O T A, T V assistant, upgrade, prime video दिया हुआ है, फेसबुक, नेटफ्लिक्स और डिज्नी हॉटस्टार। अब मैं इसको बैक करता हूँ यहाँ से। बैक करने के बाद सबसे पहले हम आते हैं ये youtube में। इसमें youtube अवेलेबल नहीं है। सबसे पहले मैं youtube इंस्टॉल करता हूँ। इसमें ये फाइल ब्राउज़र पे गए, ऐप Installation पे क्लिक किए, उसके बाद ये पेन ड्राइव से जहाँ भी हमारे एप्लीकेशन रखे हुए हैं उस हम एप्लीकेशन के फ़ोल्डर पे गए और यहाँ से youtube के फ़ोल्डर पे जाके जो हमारे पास लेटेस्ट अभी youtube रखा हुआ है उसको मैं यहाँ से इंस्टॉल कर रहा हूँ। यहाँ पे परमिशन मांग रहा है, ये मैंने कंटिन्यू किया, नीचे आए, इंस्टॉल किए और विद इन सेकंड पे ये अपना इंस्टॉल हो जाएगा एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया। अब इसको मैं यहाँ से ओपन कर रहा हूँ तो ये हमारा youtube इसमें स्टार्ट हो जाएगा। ये youtube हमारा चालू हो गया। youtube में जाने के बाद मैं लेफ़्ट से गया, ऊपर सर्च में गया और सर्च में जाने के बाद जब मैं राइट पे क्लिक करूँगा, जब कीपैड खुल जाएगा तो यहाँ से मैं जो भी चीज़ डालना चाहूँ वो डाल सकता हूँ। जैसे मैंने डाला यहाँ से S P three six eight two one dot two. ये मैं जैसे ही S P three six eight two one dot two डाला तो इसमें ये काफ़ी सारे आ गए वीडियो। ये मैंने इसको जब यहाँ से क्लिक किया तो नेट जितना अच्छा रहेगा उतना अच्छा चलेगा, नहीं तो ये बफरिंग करेगा। ये मेरा स्टार्ट हो गया यहाँ से। अब उसके बाद ये स्किप करने के लिए बोला, मैंने यहाँ से स्किप किया तो ये मेरा वीडियो स्टार्ट हो गया यहाँ से। ठीक है, इसकी अगर पिक्चर क्वालिटी को हमको गिराना और बढ़ाना है तो ये हमने यहाँ से इसको ओके बटन प्रेस किया, ऊपर गए और सबसे लास्ट में सेटिंग पे आए, सेटिंग पे क्लिक किया, यहाँ पे क्वालिटी ऑटो करके लिखा हुआ है। इसमें क्या है, अगर नेट के हिसाब से वो क्वालिटी अप डाउन होती रहेगी। अगर इसमें पर्टिकुलर कुछ फिक्स करना है तो कोई भी रेजोल्यूशन में हम फिक्स कर सकते हैं। फिर हमने इसको यहाँ से बैक किया, बैक करने के बाद पूरा वापस आते हैं, ये हमारा होम पेज खुल गया। उसके बाद हमें क्रोम चलाना है यहाँ से, तो हम क्रोम भी वर्क कर सकते हैं एज अ गूगल। ये स्टार्ट हो गया यहाँ से। हम उसके बाद माउस का बटन प्रेस किए तो ये हमारा माउस आ गया। अब इसमें टाइप करना है मुझे ये मैं आया, टाइप कर रहा हूँ यहाँ से S U B O D H space G U P T A space, ये आ गया यहाँ पे। अब मैं इसको नीचे आया, माउस से फिर क्लिक किया और इस माउस के थ्रू मैं इस लिंक में गया और इसको मैंने यहाँ से क्लिक किया तो ये हमारा गूगल स्टार्ट हो गया। फिर हम इसको होम बटन दबाते हैं। होम बटन दबाने के बाद ये आता हूँ यहाँ पे ऐप्स में। ऐप्स में आने के बाद हम यहाँ से जो भी चीज़ चलाना चाहें, प्राइम वीडियो या नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार, वो सारी चीज़ें चला सकते हैं। मीरा कास्ट मोबाइल कनेक्ट करना है तो उसके लिए मीरा कास्ट पे गए। मीरा कास्ट में जाने के बाद ये यहाँ पे ये Android A P one five one eight करके लिखा हुआ आ गया डिवाइस का नाम। अब इसके बाद जो हमारा काम होता है वो मोबाइल पे होता है। मोबाइल पे आपके सबसे पहले आप वाईफाई ऑन करेंगे और सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपका network and other wireless connection लिखा होता है, उसमें क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपके अलग-अलग फ़ोनों में अलग-अलग नाम से होगा। किसी में स्क्रीन कास्ट, किसी में वाईफाई डिस्प्ले, किसी में मल्टी स्क्रीन, किसी में मल्टी स्क्रीन इंटरेक्शंस करके लिखा हुआ होता है। वो सारी चीज़ें लिखी होती है। जब आप उसको वहाँ पे क्लिक करेंगे तो मोबाइल आपका मिरर हो जाएगा, मोबाइल की स्क्रीन आपकी वहाँ पहुँच जाएगी। फिर हम इसको यहाँ से बैक किए। बैक करने के बाद हम आते हैं पेन ड्राइव पे। ये मीडिया सेंटर पे हमने क्लिक किया। यहाँ से क्लिक ना करके हम बाहर भी कर सकते हैं, बाहर से आप आसानी से उस चीज़ों को समझेंगे। ये सेटिंग पे गए, सेटिंग के ऊपर आपका जो है मीडिया का ऑप्शन है, वहाँ से अगर गाना सुनना है तो म्यूजिक, वीडियो देखना है तो मूवी, फ़ोटो देखना है तो पिक्चर। मूवी पे क्लिक किया हमने, यहाँ पे ये इंटरनल शो कर रहा है, ये एक्सटर्नल जो हमने लगाया हुआ है, एक्सटर्नल पे हमने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे जहाँ भी वीडियो रखे हुए हैं उस वीडियो पे हम वहाँ गए और वहाँ से जाने के बाद हमने इसको यहाँ से स्टार्ट कर दिया, तो ये हमारा वीडियो स्टार्ट हो गया। अब इसमें कई से कस्टमर बोलते हैं कि सर हमें पर्टिकुलर अगर एक ही वीडियो को चलाना है तो हम कैसे चलाएंगे। तो आप यहाँ लेफ्ट हैंड पे देख रहे होंगे, ये यहाँ पे रिपीट का ऑप्शन है। अगर मैंने इसको क्लिक किया तो ये रैंडम चलेगा, फिर क्लिक किया तो ये वन वीडियो जो है वो राउंडिंग करती रहेगी। और अगर इसको मैंने ये क्लिक कर दिया तो इससे हमारा वीडियो जो भी स्टेप बाय स्टेप है वो स्टेप बाय स्टेप चलेगा। फिर मैं यहाँ से इसको बैक किया। बैक करने के बाद हम आते हैं अब यहाँ पे आपका A V one, A V two और एच डी एम आई। जैसे मैंने यहाँ से सोर्स का बटन दबाया तो सोर्स का बटन जब दबाएंगे तो यहाँ पे A T V, A V one, A V two और एच डी एम आई आ गया। फिर मैं इसको यहाँ से बैक किया। बैक करने के बाद बाकी मोस्टली सारी चीज़ें आपको बता चुका हूँ, ठीक है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।